हेलो my dear friends, तो कैसे हैं आप सभी। आपका स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel sandeep Dubey CGPSC में। अच्छा, अभी हाल फिलहाल में Chhattisgarh Peon का एग्जाम होना है 25 सितंबर को, ठीक है। उसके बाद CGSI का एग्जाम होगा, उसके बाद CGVYAPAM, ADO, RI, बहुत सारे पोस्ट आने हैं। फिर CGPSC की एग्जाम होता है फरवरी या जनवरी में। तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है वन लीनियर मैं आपको बताऊंगा, बहुत अच्छे अच्छे विषय पर मैं चर्चा करूंगा। अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करें और, और अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि आगे जो आगामी जितने भी वीडियो है, मैं अभी सीरीज भी चला रहा हूँ कॉन्स्टिट्यूशन का, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो आपको कहीं ना कहीं काम आएगा। तो स्टार्ट करते हैं economic survey मुख्य बिंदुओं से, ठीक है। economic survey 2021-22 के बारे में अगर मैं बात करूं तो देखो, भारत का जो अर्थ अर्थव्यवस्था है का विकास का दर अगर मैं बात करूं 2020 में सात दशमलव माइनस में ना, क्योंकि उस समय कोरोना था, तो माइनस में सात दशमलव तीन से लेके मतलब ये मतलब ग्रोथ रेट कितना था, माइनस सेवन पॉइंट थ्री, जो दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस में कितना हो गया था, नौ दशमलव एक प्रतिशत, मतलब इजाफा हुआ, अच्छा खासा ग्रोथ रेट है। अच्छा, आगे देखते हैं जीएसडीपी में अगर मैं Chhattisgarh के स्थिर भाव में बात करूं तो पहला एक चीज उससे जानते हैं, Chhattisgarh की जो जनसंख्या है वो दो करोड़ पचपन लाख है। भारत में कितना स्थान रखता है, सोलहवां, जो पूरा भारत का दो दशमलव एक प्रतिशत, एक एक प्रतिशत जनसंख्या को कवर करता है, ठीक है। अब देखते हैं कुछ जैसे क्षेत्र के बारे में बात करूं, ओके, कृषि क्षेत्र तीन क्षेत्र होते हैं, कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र। मतलब ये अगर मैं बात करूं तो प्राथमिक सेक्टर होता है एक, द्वितीयक सेक्टर दो, और ये सेवा क्षेत्र मतलब तृतीय सेक्टर। तो अगर मैं बात करूं कृषि से संदर्भ रिलेटेड 2020-21 में विगत दस स्थिति दी, विगत दस वर्षों में क्या स्थान रहा और छह वर्षों में कहाँ पर मैक्सिमम रहा, कब मिनिमम रहा। तो अगर मैं बात करूं कृषि का, तो वर्तमान में जो 2021-22 है उसमें तीन दशमलव आठ आठ, ये याद रखना। दस वर्षों में इसका औसत कितना है, पाँच दशमलव जीरो नौ। अच्छा, दो हज़ार सोलह सत्रह में सर्वाधिक विकास रहा कृषि क्षेत्र में ना, कितना, इक्कीस दशमलव सात पाँच परसेंट, कितना, इक्कीस दशमलव सात आठ प्रतिशत, अच्छी फसल के कारण। और सबसे कम कब रहा, दो हज़ार सत्रह अठारह में, जो बहुत ही खराब था क्योंकि उत्पादन की कमी थी, माइनस में रहा, दस माइनस दस दशमलव नौ जीरो प्रतिशत। तो कुल मिला के कृषि का याद हुआ, ठीक है। अगला देखते हैं उद्योग का। अगर मैं बात करूं उद्योग जगत में, उद्योग जगत में अगर मैं देखें तो उद्योग में जो स्थिर कीमतों पर 2020-21 में कितना ग्रोथ रहा, पंद्रह दशमलव चार चार। दस वर्षों का जो औसत था वो क्या है, छह दशमलव पाँच है। अच्छा, ये आपको याद ही रखना है ना, पंद्रह दशमलव चार चार। और अगर मैं बात करूं सर्वाधिक कब रहा, दो हज़ार अठारह उन्नीस में सोलह दशमलव कुछ, और मिनिमम रहा दो हज़ार बीस इक्कीस में। तो दो हज़ार बीस इक्कीस में सबसे कम रहा, माइनस में चले गया लगभग तीन दशमलव छः नौ। तो इसको याद रखना, कोविड के कारण उद्योग जगत बहुत प्रभावित हुआ था। अगला सेक्टर है सेवा क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र। कितना ग्रोथ रेट रहा? आठ दशमलव पाँच चार। दस वर्षों का औसत बताऊं तो लगभग पाँच दशमलव जीरो छः परसेंट, जीरो चार परसेंट। सर्वाधिक ग्रोथ कब हुआ? दो हज़ार बीस इक्कीस में, और मिनिमम कब हुआ? दो हज़ार सॉरी सर्वाधिक ग्रोथ दो हज़ार इक्कीस बाईस में आठ दशमलव चार पाँच और मिनिमम दो हज़ार बीस इक्कीस में कोविड के कारण माइनस छः परसेंट। तो ये याद रखना। अगर कुछ याद भी नहीं रहे ना तो कृषि उद्योग सेवा में तीन दशमलव आठ आठ, पंद्रह दशमलव चार चार और आठ दशमलव पाँच चार, इसको याद ही रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अगर मैं बात करूं छत्तीसगढ़ के लिंगानुपात के बारे में, तो छत्तीसगढ़ का जो लिंगानुपात है कितना है? नौ सौ इक्यानवे, जो देश में पांचवा स्थान रखता है। तमिलनाडु पहला स्थान पर है, केरल, तमिलनाडु, ऐसे करके आंध्रा, ऐसे बढ़ते जाएगा, पुडुचेरी, फिर पांचवा नंबर में आता है अपना कौन सा? छत्तीसगढ़। सर्वाधिक कहाँ है? कोंडागांव में एक हज़ार तैंतीस और रायपुर में क्या है? सबसे कम नौ सौ तिरसठ लिंगानुपात। अच्छा, अब लिंगानुपात को मैं कुछ भागों में विभक्त कर देता हूँ। एक है ग्रामीण क्षेत्र, एक है शहरी क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित जनजाति क्षेत्र। अच्छा, उससे पहले एक और चीज़ याद रखना, जीरो मतलब जो सबसे कम उम्र होता है, जीरो से छः वर्ष की आयु में इसका लिंगानुपात कितना है? नौ सौ उनहत्तर, दंतेवाड़ा में सर्वाधिक है, इसको देखना, ठीक। आगे अगर हाँ मिनिमम कहाँ है सबसे लिंगानुपात बच्चों के में, तो रायगढ़ में सबसे कम है, ठीक है। अच्छा, अब देखते हैं ग्रामीण क्षेत्र का लिंगानुपात एक हज़ार एक, शहरी क्षेत्र का लिंगानुपात नौ सौ नौ सौ छप्पन, शहरी क्षेत्र का लिंगानुपात नौ सौ छप्पन, अनुसूचित जाति क्षेत्र का नौ सौ चौरानवे और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र का लिंगानुपात है एक हज़ार बीस। तो अगर बात करूं दो हज़ार एक के तुलना में दो हज़ार ग्यारह बारह में छत्तीसगढ़ के लिंगानुपात में दो की वृद्धि हुई है, ग्रामीण क्षेत्र के लिंगानुपात में एक की वृद्धि हुई है, इस हाँ एक की वृद्धि हुई है, अनुसूचित जाति में वो भी एक की वृद्धि हुई है और अनुसूचित जनजाति में सात की वृद्धि हुई है। मतलब पहले कितना रहा होगा दो हज़ार एक में? एक हज़ार तेरह, जो बढ़ के कितना हो गया है? एक हज़ार बीस। तो ऐसा याद रख लेना। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर थोड़ा जल्दी जल्दी करूंगा ताकि आप पढ़ चुके होंगे, उम्मीद है नहीं पढ़े होंगे तो थोड़ा वीडियो पोस्ट करके देख लेना। अगर इसका पीडीएफ चाहिए रहेगा ना तो आप मेरे telegram link को ज्वाइन कर लेना, ठीक है। साक्षरता के बारे में बात करूं तो छत्तीसगढ़ में जो साक्षरता दर है कितना है? सत्तर दशमलव दो नौ दो आठ। मतलब एक्चुअल में जो फिगर आता है ना सत्तर दशमलव सत्तर दशमलव नौ नौ है, सत्तर दशमलव नौ नौ मान के चलते हैं मान लो, मतलब इकहत्तर परसेंट। पर आर्थिक सर्वेक्षण में बताया गया सत्तर दशमलव दो आठ। उसमें अगर बात करूँ तो ग्रामीण क्षेत्र, शहरी क्षेत्र, शहरी ग्रामीण क्षेत्र में कितना है? छियासठ दशमलव छः एक, शहरी क्षेत्र में कितना है? तिरासी दशमलव नौ नौ, ठीक है। अच्छा, अगर पुरुष साक्षरता की बात करूं तो ये क्वेश्चन आता है ना कि छत्तीसगढ़ में पुरुष साक्षरता कितना है, तो अस्सी दशमलव दो सात, मतलब अस्सी ही याद रखना। और महिला कितना है? सत्तर साठ प्रतिशत। तो दोनों का एवरेज निकालो ना, अस्सी और साठ का, अस्सी और साठ को जोड़ोगे तो कितना होगा? एक सौ चालीस, एक सौ चालीस को दो से भाग दे दो तो सत्तर प्रतिशत। कुल मिला के छत्तीसगढ़ का सत्तर पुरुष, अस्सी महिला साठ, ठीक है।
पुरुष के क्षेत्र में अगर बात करूं मतलब कुल लिंगानुपात मतलब साक्षरता में सबसे साक्षर जिला कौन सा है? रायपुर है, सॉरी दुर्ग है, फिर रायपुर आएगा, दुर्ग है, ठीक है। और सबसे कम सुकमा, दुर्ग बयासी है, सुकमा चौवालीस प्रतिशत। प्रतिशत अगर याद भी नहीं होता तो स्थान याद रखना। पुरुष में और महिला में दोनों में दुर्ग अव्वल है और सुकमा मतलब ओवरऑल में सुकमा सबसे कम है, पुरुष और महिला सब में उसमें कम है, ठीक है। और एक चीज और यहाँ भी देख लेता हूँ, एस टी एस सी की जो साक्षरता है, तो जो एस टी साक्षरता है सत्तर दशमलव सात छः, एस सी एस सी साक्षरता है सत्तर दशमलव सात छः और एस टी साक्षरता है उनचा, उनसठ, उनसठ दशमलव जीरो नौ। मतलब याद रखना एस सी कितना है सत्तर प्रतिशत और एस टी कितना है, ये है आपका उनसठ प्रतिशत, उनसठ प्रतिशत। तो ये मोटा मोटा याद रखना ताकि ये क्वेश्चन आपको बनाने में आसान हो। अच्छा, कार्यशील जनसंख्या के बारे में बात करूँ तो जो सर्वाधिक कार्यशील जनसंख्या है वो जशपुर में मिलेगा और सबसे कम मिलेगा दुर्ग में, ठीक है। अच्छा, सब अच्छा ग्रामीण क्षेत्र को बलरामपुर ग्रामीण क्षेत्र है तो शहरी क्षेत्र क्या होगा? सर्वाधिक अगर ग्रामीण क्षेत्र के बारे में बात करूँ तो बलरामपुर रहेगा, ठीक। और, और सबसे कम ग्रामीण क्षेत्र बोलूंगा तो ये रायपुर, दुर्ग और रायपुर आते हैं, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आकांक्षी जिला के बारे में बात करूं तो आज वर्तमान में देश में कुल मिला के 115 आकांक्षी जिले हैं, ठीक है, जिसमें से सर्वाधिक है झारखंड में 19, फिर आता है बिहार में 13 और छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में बात करूं तो ये है 10, जिसमें अभी डेल्टा रैंक जारी किया गया है 2021-22 में। तो डेल्टा रैंक में जो छत्तीसगढ़ की एक जगह है कांकेर, जिसको उत्तर बस्तर कहते हैं, बस्तर संभाग में, तो ये जो है प्रथम नंबर पर है छत्तीसगढ़ में ना, 10 जिलों में। और अगर मैं बात करूं ओवरऑल में कितना नंबर है, चौथा नंबर है, चौथा क्रम है या चौथा रैंक मिला है इसको, ठीक है। आगे देखते हैं। अच्छा, अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा हो तो कृपया करके यार लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही दे और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। आगे बात करते हैं। अच्छा, आकांक्षी जिले 10 हैं तो 10 तो आपको याद होंगे ही। देखो यहाँ पर क्या है, ये मान लो अगर मैं छत्तीसगढ़ का मैप बनाता हूँ, एक छोटा सा ओवरव्यू, देखो ये जो है ना बस्तर संभाग, तो बस्तर संभाग के पूरा 7 जिला, ठीक है। अब आपको बताना है 3 जिला को, 10 जिले है ना तो 7 तो बस्तर संभाग के, तो 3 जिला कौन कौन से होंगे। चलो ऑप्शन दे देता हूँ, राजनांदगांव, कोरबा, गरियाबंद, महासमुंद, तीनों में से 1 2 3, इनमें से कोई नहीं, या आप अगर इसका आंसर है तो उसको उसको मेंशन करना कि बाकी 3 जिले कौन कौन से हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। राजकीय आय के बारे में बात करूं, डायरेक्टली देखते हैं, स्थिर कीमत पर दो लाख उनहत्तर और दो लाख और अठहत्तर हजार चार सौ चौरानवे, ये डेटा याद नहीं होता तो तब भी मत करना, ध्यान में रखना। लेकिन प्रचलित में लगभग 4 लाख के आसपास है, 4 लाख करोड़ ना। अच्छा, ये क्वेश्चन CGPSC में एक नहीं दो नहीं कई बार आया है, इनफैक्ट CGVYAPAM में भी आया है। किसी राष्ट्र का आर्थिक स्थिति का उपयुक्त मापक क्या कहलाता है, या ये उपयुक्त मापक, मापक कहलाता है कोई राष्ट्र कितना आर्थिक रूप से सशक्त है, ये क्या कहलाएगा?
ये कहलाता है सकल घरेलू उत्पाद, मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। लेकिन अगर मैं बात करूँ किसी राष्ट्र का आर्थिक समृद्धि का, वो समृद्ध मतलब सामाजिक क्षेत्र में, देखो आर्थिक स्थिति के बारे में बात करूँ तो वहाँ पर बहुत सारे क्षेत्र आ जाएँगे, आर्थिक में सामाजिक, सांस्कृतिक। लेकिन अगर आर्थिक समृद्धि के बारे में बात करूँ तो उसका है पर कैपिटा इनकम। भाई एक व्यक्ति एक साल में कितना कमाता है, उसका सालाना इनकम कितना है, महीने का इनकम कितना है, ये तो उसकी समृद्धि को दर्शाएगा ना। तो याद रखना ये क्वेश्चन, पर कैपिटा इनकम मतलब प्रति व्यक्ति आय क्या बताएगा, आर्थिक समृद्धि को, और आर्थिक स्थिति को जीडीपी। ठीक है, प्रचलित कीमतों पर और स्थिर कीमतों पर देख लेते हैं। तो ये है स्थिर कीमतों पर, कीमतों पर Chhattisgarh का प्रति व्यक्ति आय है बयानबे हजार इकतीस, जबकि प्रचलित कीमतों पर, ये तो आपको याद ही होना चाहिए, अट्ठा-, एक लाख अट्ठारह हजार, एक लाख अट्ठारह हजार चार सौ एक, एक लाख अट्ठारह हजार चार सौ एक, जो पिछले वर्ष की तुलना में लगभग ग्यारह प्रतिशत की वृद्धि के साथ आगे, साढ़े ग्यारह मतलब बारह प्रतिशत मान लो, ग्यारह दशमलव, ग्यारह दशमलव नौ, ग्यारह दशमलव नौ प्रतिशत है। ठीक है, तो इसको क्या मान सकते हैं आप, बारह प्रतिशत वृद्धि हुआ है। अच्छा, भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करूँ तो क्या है, तो भारत के प्रति परिप्रेक्ष्य में भारत का प्रति व्यक्ति आय कितना है, एक लाख पचास हजार तीन सौ सोलह, एक लाख पचास हजार तीन सौ सोलह नहीं, एक लाख पचास हजार तीन सौ, तीन सौ छब्बीस। ठीक है, जो विगत पिछले वर्ष के आधार पर कितना प्रतिशत का ग्रोथ किया है, साढ़े सोलह या लगभग सोलह प्रतिशत के आसपास। ठीक है, देखते हैं। अब अगर मैं बात करूँ सकल राज्य घरेलू उत्पाद के बारे में दो हज़ार बाईस इक्कीस, तो सकल राज्य घरेलू उत्पाद दो कीमतों पर निकलता है, एक स्थिर कीमतों पर, एक प्रचलित कीमतों पर। स्थिर कीमत क्या है, वर्तमान में जो स्थिर कीमत का जो बेस ईयर है वो है ग्यारह बारह। ठीक है, प्रचलित कीमत मतलब पिछले विगत पिछले वर्ष के आधार पर कितना ग्रोथ हुआ है। अच्छा, डायरेक्टली इसका आंसर आप देखना, ध्यान से समझने की कोशिश करना। अगर मैं बात करूँ स्थिर कीमतों पर, क्योंकि अगर आपको जो भी क्वेश्चन आएगा ना यार, तो स्थिर कीमतों पर ही रहता है। कृषि क्षेत्र, उद्योग और सेवा। कृषि क्षेत्र में सोलह दशमलव सात तीन प्रतिशत भागीदारी है, उद्योग क्षेत्र में पचास दशमलव छह प्रतिशत भागीदारी है और सेवा क्षेत्र में बत्तीस दशमलव छह छह प्रतिशत भागीदारी है। तो मोटा मोटा याद रखना, सोलह प्रतिशत कृषि, उद्योग में पचास प्रतिशत और सेवा में बत्तीस प्रतिशत। तो अच्छा, कृषि क्षेत्र मतलब प्राथमिक क्षेत्र हुआ, तो प्राथमिक क्षेत्र में क्या कहेंगे, पशुपालन, फसल, है ना, मत्स्य उत्पादन। तो फस, इसमें सर्वाधिक योगदान किसका है, फसल क्षेत्र का, दस दशमलव जीरो नौ, ये भी आ सकता है। उद्योग क्षेत्र के बारे में बात करूं तो उद्योग क्षेत्र क्या होता है, विनिर्माण क्षेत्र, निर्माण क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र, तो ये द्वितीयक सेक्टर में आएगा। अच्छा, प्राथमिक सेक्टर में खनन और उत्खनन भी आएगा, इसको ध्यान रखना। अगर आप नोट्स बना रहे हो तो नोट्स बना लीजिए, नहीं बना रहे तो इसका पीडीएफ मेरे telegram link से ज्वाइन कर लेना। ठीक, अच्छा, उद्योग में बात करूं कितना, पचास प्रतिशत, तो पचास प्रतिशत में विनिर्माण का योगदान कितना है, बीस दशमलव तीन आठ, मतलब बीस प्रतिशत। और सेवा क्षेत्र में बत्तीस दशमलव छह छह के साथ अन्य सेवा जो सात प्रतिशत के साथ आगे बढ़ रहा है। ठीक है, अगर इसी को प्रचलित कीमतों पर देखते हो तो मस्त मस्ट है कि बस डाटा याद रख लेना। जैसे कृषि इक्कीस दशमलव तीन दो प्रतिशत, उद्योग बयालीस प्रतिशत और सेवा पैंतीस प्रतिशत। तो इस बिहाफ में अगर मैं बात करूं कि भारत अगर Chhattisgarh में सर्वाधिक योगदान कौन से क्षेत्र का है तो उद्योग जगत का है। किसका है? उद्योग जगत का। लेकिन अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में बात करूंगा तो ये सेवा हो जाएगा, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। और यहाँ से अब इसको, हाँ ये वाला बताना भूल गया था कि फसल में, इसमें भी फसल पहला है, विनिर्माण यहाँ है तो इसमें निर्माण आ जाएगा, अन्य सेवा। तो ये अगर याद भी नहीं रखते तो चल जाएगा, लेकिन आपको इसको याद, याद करना बहुत ही अपरिहार्य है, ठीक है। अब खनन और उत्खनन के बारे में एक ग्राफ दिया है, उसको आप ध्यान से समझने की कोशिश करना। देखो वृद्धि एक साइड वृद्धि दिया है, एक साइड समय दिया है, 2016-17 से लेकर 2021-22 तक। अब उत्खनन क्षेत्र में खनन और उत्खनन प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। पहला चीज तो उतार चढ़ाव की प्रवृत्ति है, क्या? उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव, उतार चढ़ाव, ठीक है। तो सब सर्वाधिक वृद्धि कब होती है? सर्वाधिक वृद्धि इसी वर्ष होती है, सत्रह दशमलव पांच तीन प्रतिशत दो हजार बीस इक्कीस में, इक्कीस बाईस में सॉरी। और अगर बात करूं सबसे कम, तो सबसे कम होता है जब कोरोना रहता है, लॉकडाउन रहता है, तो ये है माइनस में चले जाता है हमारा खनन और उत्खनन विभाग, माइनस आठ दशमलव नौ छह प्रतिशत। तो ये आपको ध्यान में रखना है। प्रवृत्ति कैसी है? उतार चढ़ाव की प्रवृत्ति, ठीक है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली, अच्छा सार्वजनिक वितरण प्रणाली को देखते हैं, ठीक है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली का मतलब क्या होता है? जो आपका धान महोत्सव, चावल महोत्सव होता है ना, जिसके तहत आपको राशन कार्ड प्राप्त होता है, जिसके तहत आपको आप चावल प्राप्त होता है, अलग-अलग परिवार आते हैं, प्राथमिक, अंत्योदय, ये कब से प्रारंभ हो, इसका बैकग्राउंड क्या है, वर्तमान में इसकी स्थिति क्या है, इसको देखेंगे, ठीक है। अच्छा, Chhattisgarh में भारत Chhattisgarh खाद्य पोषण अधिनियम लागू होता है 2012 को, और ये पूरे देश का ये प्रथम राज्य होता है Chhattisgarh. फिर इसी के तर्ज पर 2013 को भारत में भी लागू होता है, ठीक। उचित मूल्य की दुकान के बारे में ये डायरेक्टली स्टैटिक क्वेश्चन है ना कि डायरेक्टली आपको देखने मिलेगा। अभी ये फूड इंस्पेक्टर के एग्जाम हुआ था 2021-22 में, इसमें से आपको 3 से 4 क्वेश्चन मैं आपको यहीं बता देता हूं, देखना। उचित मूल्य की दुकान के बारे में अगर बात करूं तो कितना है वर्तमान में, ये है 13,244, जिसमें ग्रामीण कितने, ग्रामीण क्षेत्र में कितने आते हैं 11,709, जहां सब सर्वाधिक कहाँ है राजनांदगांव में। शहरी क्षेत्र में क्या है 1535, मतलब लगभग 1535। अच्छा, अगर उचित मूल्य की दुकान सर्वाधिक अगर पूछ देगा तो राजनांदगांव देना है आंसर, और मिनिमम पूछ देगा तो नारायणपुर, ठीक है। अब सार्वजनिक वितरण प्रणाली, प्रणाली ऑनलाइन कब हुआ था? तो ऑनलाइन हुआ था, ये प्रारंभ होता है वर्ष 2007 में, कार्य प्रारंभ हुआ। एक साल बीतने के बाद इसको कंप्यूटराइज मतलब कंप्यूटरीकृत कर दिया गया। कब? जनवरी 2008। ये आया था फूड इंस्पेक्टर में, जो अधिनियम से रिलेटेड क्वेश्चन था उसमें एक क्वेश्चन मिला, ठीक। अच्छा, एक जनवरी 2008 से ये कंप्यूटरीकृत कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन, चावल महोत्सव कब मनाया जाता है? तो फरवरी 2008, ये भी क्वेश्चन आया था।
ओके, अब देखते हैं सार्वभौमिक पीडीएस। सार्वभौमिक पीडीएस के अंतर्गत इसका प्रारंभ होता है 2 अक्टूबर 2009 में। इसके अंतर्गत राशन कार्ड दिया जाता है। तो क्वेश्चन वहां पर आया था कि सार्वभौमिक पीडीएस के अंतर्गत कितने परिवारों को राशन कार्ड प्रदान, मतलब कौन-कौन से परिवार होते हैं इसके अंतर्गत। तो देखो, वैसे तो आपको 5 प्राथमिक परिवार, अंत्योदय परिवार, ठीक है, आश्रित, अन्नपूर्णा, निराश्रित, ये आपको देखने मिलेगा, लेकिन उसमें आंसर 6 लिया था व्यापम द्वारा, तो इसका आंसर आएगा 6। देखिएगा, वर्तमान में हमारे छत्तीसगढ़ में कुल कार्डधारियों की संख्या कितनी है, तो ये है अड़सठ हजार, सॉरी, अड़सठ लाख बयानबे हजार छह सौ सत्रह। कितना? अड़सठ बयानबे छह सत्रह। इतना ही याद रख लेना आप, तो बहुत ही आपको याद रहेगा। अड़सठ दशमलव, अड़सठ दशमलव बयानबे लाख परिवार हैं छत्तीसगढ़ में कुल कार्डधारी, ठीक है। एमएसपी के बारे में भी मैं थोड़ा देख लेता हूँ कि वर्तमान में जो एमएसपी में कुल कितने फसलों को, फसलों को लिया गया है, तो 23 फसलों को। आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बीस इक्कीस बाईस का डाटा है ना भाई, कहीं से एक्स्ट्रा नहीं है, कहीं से कुछ अननेसेसरी डाटा इसमें उपलब्ध नहीं है, फिर मैंने अपने खुद से नहीं डाला है, ठीक है। जारी करता कौन जारी करता है? कैबिनेट, कैबिनेट जो आर्थिक मामले के कैबिनेट मंत्रालय द्वारा जो केंद्र सरकार में है, जारी वो करेंगे, लेकिन सिफारिश कौन करता है? सीएसीपी। सीएसीपी, सीएसीपी का फुल फॉर्म क्या है? तो सीएसीपी का फुल फॉर्म है या उसका पूर्ण रूप है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, स्थापना 1965, ठीक है। आगे देखते हैं। अच्छा, अब थोड़ा और, अ, अभी डाटा आया था कि केंद्र में, मतलब यहाँ पर जो केंद्र, कितने केंद्र की स्थापना की गई थी, मतलब धान खरीदी के लिए, तो 2484। पंजीकृत किसान कितने हैं? इक्कीस दशमलव सात सात लाख ना, लेकिन देखो इसमें पंजीकृत कुल किसान हुए थे बाईस दशमलव छह छह लाख, लेकिन बेचा कितने, कितने मतलब कितने किसानों ने बेचा था, तो इक्कीस दशमलव सात सात लाख किसानों ने बेचा था। बरदाना मतलब होता है जो बोरा आता नहीं, उसके लिए मूल्य निर्धारण किया गया था राज्य सरकार द्वारा पच्चीस रुपए पर बरदाना, ठीक है। कृषि उपज मंडी कितने हैं अभी वर्तमान में? उनहत्तर, और उपमंडी, कृषि उपमंडी कितने? एक सौ अट्ठारह, इसको ध्यान में रखना। इसी के तर्ज में एक ना दो हजार चौदह पंद्रह में सरकार, छत्तीसगढ़ सरकार जो तत्कालिक रमन सरकार थी, उन्होंने निर्णय लिया कि जो शून्य प्रतिशत ब्याज दर है उस पर अल्पकालिक कृषि ऋण प्रदान किया जाएगा किसानों को। तो शून्य प्रतिशत पर ब्याज दर अल्पकालिक ऋण कब से प्रदान किया जा रहा है, ये डेट याद रखना दो हजार पंद्रह, चौदह पंद्रह, ये क्वेश्चन आता ही है और आ भी सकता है, बहुत उम्मीद है, ठीक है। प्राथमिक कृषि साख समिति कितने बढ़ाए गए हैं, मतलब कितने थे? ये बढ़ाए गए थे सात सौ पच्चीस। कुल कितने थे? पहले कितने थे? एक हजार तीन सौ तैंतीस, बढ़ा के कितना? सात सौ चौबीस, सात सौ पच्चीस बढ़ाए तो कितना हुआ था? दो हजार अंठावन, जो बढ़ा के कितना कर दिया गया? दो हजार चार सौ चौरासी। तो इसको एक डेटा है, इसको कम से कम ओवरव्यू देख के चले जाइए। अब मैं बात करता हूँ थोड़ा बहुत कृषि के बारे में। कृषि, कृषि क्षेत्र का जीएसडीपी में जो योगदान है, ठीक है, पैसा में देख लेते हैं लाख में, पच्चीस लाख चौरासी हजार चार सौ उनतालीस लाख करोड़, ठीक। भागीदारी अगर किसी कृषि क्षेत्र की है कितनी, दस दशमलव फसल क्षेत्र की जीरो दशमलव दस दशमलव जीरो दशमलव नौ प्रतिशत। यही वो कृषि क्षेत्र है ना जो प्राथमिक क्षेत्र में देखे थे ना कि सर्वाधिक योगदान किसका है, तो फसल का है दस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत, ठीक है। आगे अगर मैं बात करूं लेटेस्ट डाटा के हिसाब से जो वर्तमान में कृषक परिवार है छत्तीसगढ़ में वो है चालीस दशमलव एक चार एक जीरो लाख, ठीक, इतने कृषक परिवार है जिसमें, जिसमें आते हैं बयासी जो प्रतिशत है वो लघु एवं सीमांत किसान है, ठीक है। लेकिन दो हज़ार, दो हज़ार मतलब एक्चुअल में ना जो आर्थिक सर्वेक्षण में है ये तो लेटेस्ट डाटा है, आर्थिक सर्वेक्षण में ये जो डाटा है सैंतीस दशमलव चार छः लाख किसानों की संख्या है और छिहत्तर प्रतिशत, छिहत्तर प्रतिशत ये लग, जो लघु और सीमांत किसान। अब निर्भर करता है कि प्रश्न कैसे आता है या ऑप्शन कैसे देता है, आप दोनों डाटा याद रखना, ठीक है। किसान शॉपिंग मॉल कहाँ स्थापना किया गया था? राजनांदगांव में 2010 में। ई नाम एक पोर्टल स्थापित किया गया था केंद्र सरकार द्वारा कि यहाँ पर जो बिचौलिया है ना, वो बिचौलिया अगर बीच में आते हैं तो जो मंडी है और किसानों के मध्य मध्यस्थता करते हैं तो इसमें वो कुछ पैसे कमा लेते हैं। इसको थोड़ा दूर करने के लिए ई नाम एक पोर्टल जारी किया गया जो पूरे भारत में कितने स्थापित किए गए थे? पाँच सौ पचासी, जिसमें Chhattisgarh में चौदह। इसको चार चरणों में स्थापित किया जाता है कि एक दो तीन चार, मतलब देखना। अब इसको मैं ज़्यादा डिटेल नहीं करूंगा, बस इसको आप देख लेना, इतनी ही है, है ना। इसमें राजनांदगांव, कुरुद ऐसे करके स्टार्ट होगा पहले चरण में, फिर दूसरा चरण, फिर तीसरा चरण, कुल कितना होगा? चौदह। फसल के अंतर्गत क्षेत्रफल, सर्वाधिक क्षेत्रफल किसकी है? धान की है, फिर आती है, फिर आता है चना का, फिर आता है लाख का, फिर आता है गेहूं का, फिर आता है मक्का, लाख मतलब तिवड़ा, ठीक। और फसल उत्पादन में देखो धान का क्षेत्रफल भी अधिक है और उत्पादन भी अधिक है, ठीक है। तो उत्पादन में और क्षेत्रफल में दोनों में धान, लेकिन फसल का उत्पादन पहले धान का होता है सर्वाधिक, फिर मक्के का होता है, फिर गेहूं का होता है, फिर चना का होता है, फिर लाख का होता है। ये क्वेश्चन डायरेक्टली आपको ऑप्शन के साथ आएगा। उद्यान की फसल में अगर मैं बात करूं तो वर्तमान में रकबा और उत्पादन के आधार पर जो क्रम है, सर्वाधिक उत्पादन होता है सब्जी का, फिर होता है फल का, फिर होता है मसाला का, फिर होता है पुष्प का, फिर होता है औषधि का। इस प्रकार ये क्रम याद करना, लेकिन रकबा और उत्पादन दोनों के आधार पर है ना भाई। आगे देखते हैं, छत्तीसगढ़ का जो भौगोलिक प्रदेश है वर्तमान में छत्तीसगढ़ में अगर लाख हेक्टेयर में बात करूं तो एक लाख एक सौ सैंतीस दशमलव नौ जीरो नौ जीरो लाख हेक्टेयर है, जिसमें ये लाख हेक्टेयर में है। वैसे तो छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल कितना, एक लाख पैंतीस हजार एक सौ बयानवे, लेकिन हेक्टेयर में अगर चेंज कर दो तो एक लाख सैंतीस हजार एक सौ सैंतीस दशमलव नौ जीरो लाख हेक्टेयर है, जिसमें से अगर सृजित सिंचाई क्षमता के बारे में बात करूं तो इसमें से इक्कीस दशमलव तीन चार लाख हेक्टेयर सृजित सिंचाई क्षमता है, क्षमता है, जो इसका कितना प्रतिशत है, अड़तीस प्रतिशत है। और समस्त, समस्त सिंचाई स्रोतों के माध्यम से, समस्त सिंचाई स्रोतों के माध्यम से सिंचाई की जो क्षमता है वो है 36 प्रतिशत। तो ये आपको डिपेंड करता है कि कैसा ऑप्शन आता है, तो आप इसको ध्यान से पढ़ना कि क्वेश्चन में क्या बोला गया है। तो इसका आंसर एक में 36 प्रतिशत आएगा और सृजित सिंचाई क्षमता के आधार पर अड़तीस दशमलव चार पाँच प्रतिशत आएगा। ठीक है, सर्वाधिक किससे सिंचाई होती है? पहला तो नहर जल जलाशय से होता है, फिर नलकूप मतलब जो हैंड पंप वगैरह है वो, फिर तालाब, फिर कुआं। तो नहर से कितना होता है? बावन प्रतिशत, नलकूप से उनतीस प्रतिशत, ये याद रखना। ठीक है, ओके। अगर मैं और इसको बढ़ाता हूं तो देखो सिंचाई क्षमता कितना है अपना, मान लेते हैं कुल सिंचाई क्षमता है इक्कीस लाख इक्कीस दशमलव चार जीरो लाख हेक्टेयर, जिसमें शुद्ध सिंचाई क्षमता है पंद्रह दशमलव नौ आठ लाख हेक्टेयर। ठीक है, आ, ये इसको इसका डेटा बस याद रखना। पशुधन में कितना प्रतिशत योगदान है जीएसडीपी में? एक दशमलव छः प्रतिशत और मत्स्य पालन में दो दशमलव दो सात प्रतिशत। तो छत्तीसगढ़ का कुल जितना भी जल उपलब्ध है उसमें से लगभग चौरानवे प्रतिशत में मत्स्य उत्पादन होता है, ताकि मछली के उत्पादन में छत्तीसगढ़ को आगे लाया जाए। ठीक, इसको देख लेना। अच्छा, कुछ जगह में ना ये मत्स्य उत्पादन में छत्तीसगढ़ का स्थान पांचवा दिखता है और कहीं छठवां दिखता है। ये राज्य सरकार का डाटा है, ये, ये, ये आर्थिक सर्वेक्षण का मेरे ख्याल से छठवां नंबर पर है, तो इसको ध्यान रखना किससे रिलेटेड है, कैसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं। अब देखते हैं वानिकी के बारे में। ठीक है, देखो ये वीडियो भले ही थोड़ा लंबा जा रहा है नो डाउट, लेकिन इसको पढ़ने के बाद एक रिवीजन के साथ अगर आप पढ़ चुके हैं और उसको एक बार देख लेते हैं तो आपको ज़्यादा इधर उधर करने की जरूरत नहीं है, ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगी। अगला देखते हैं वानिकी क्षेत्र में। ठीक है, वानिकी क्षेत्र का भागीदारी कितना है? दो दशमलव सात चार प्रतिशत। ठीक है, अगर क्षेत्रफल के बारे में बात करूँ तो कितना है, अच्छा पैसा के बारे में बात करूँ तो कितना है उसका योगदान, सात लाख दो हजार दो सौ तिरानवे लाख। ये याद नहीं करोगे चल जाएगा, लेकिन इसको याद रख लेना, दो दशमलव सात चार प्रतिशत। ठीक है, अच्छा एक ना रिपोर्ट होता है सत्तर इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट, जो हर साल प्रस्तुत किया जाता है, हर दो वर्षों के अंतराल में प्रस्तुत किया जाता था। इस बार 2021 का सत्रहवें नंबर का था। कहाँ पर स्थित है? भारतीय वन अनुसंधान केंद्र, देहरादून, उत्तर उत्तर उत्तराखंड। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना हुई है, ये फैक्ट है। अच्छा, वर्तमान में भारत का जो क्षेत्रफल है, वन मिनट, वर्तमान में अगर मैं बात करूं, ये ये हम्म, ठीक है, वर्तमान में अगर मैं बात करूं तो जो भारत का क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जिसमें से ना वनावरण सात लाख तेरह हजार सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर में है, जो कितना प्रतिशत है? इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत। तो वनावरण में भारत का स्थान कितना है? इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत। और वृक्षावरण में कितना है?
पंचानवे हजार सात सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर, जो क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करूँ तो दो दशमलव नौ एक प्रतिशत। तो ओवरऑल छत्तीस भारत में जो वन क्षेत्रफल है वो कितना है, वृक्षावरण और वनारोपण को या वनारोपण और वृक्षावरण को जोड़ दें तो चौबीस दशमलव छह दो प्रतिशत। ये बहुत ही महत्वपूर्ण डाटा है, इसको आपको याद ही रखना है। पिछले साल 2019 के हिसाब से इसमें दो हज़ार दो सौ इकसठ किलोमीटर वर्ग किलोमीटर की वृद्धि होती है। अच्छा, अगर मैं बात करूं क्रम के आधार पर तो सर्वाधिक क्षेत्रफल है मध्य प्रदेश में, फिर अरुणाचल प्रदेश में, फिर आता है हमारा राज्य छत्तीसगढ़। ठीक, अब प्रतिशत में बात करूँ तो मिजोरम से स्टार्ट कर तो मिजोरम, उसके जस्ट बगल में है अरुणाचल प्रदेश, फिर मेघालय। तो मिजोरम चौरासी प्रतिशत में प्रथम प्रतिशत के क्षेत्र में, अरुणाचल प्रदेश लगभग अस्सी प्रतिशत और मिजोरम छिहत्तर प्रतिशत के साथ तीसरा प्रतिशत। अच्छा, क्षेत्रफल में क्या है मध्य प्रदेश और प्रतिशत में क्या है मिजोरम, इसको ध्यान रखना। मैग्रोवन, मैग्रोवन क्या होता है भाई, ये जैसे मान लो ये तटीय क्षेत्र है, तटीय क्षेत्र में जो वृक्ष वगैरह होता है ना, दलदल के साथ वृक्ष होता है, तो इसको मैग्रोवन कहते हैं। तो ये जो वर्तमान में अगर मैं बात करूं तो सर्वाधिक कहाँ है, तो सर्वाधिक कहाँ है पश्चिम बंगाल, फिर गुजरात, फिर अंडमान निकोबार द्वीप समूह। ठीक है, कार्बन स्टॉक में ओवरऑल अगर मैं बात करूं, सिर्फ कार्बन स्टॉक में जो कार्बन सोखने की क्षमता है, कार्बन स्टॉक बोलते हैं, छत्तीसगढ़ का स्थान है तीसरा और पूरे प्रथम स्थान पर है कौन सा राज्य है, अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, छत अब ये तो भारत के परिप्रेक्ष्य में है, छत्तीसगढ़ के परिप्रेक्ष्य में थोड़ा बहुत देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ में वनावरण कितना है, पचपन हजार सात सौ सत्रह, जो छत्तीसगढ़ के क्षेत्रफल का वन क्षेत्र मतलब स्थान का छत्तीसगढ़ का इकतालीस दशमलव दो प्रतिशत कवर करता है। वृक्षावरण में कितना है, पाँच हजार तीन सौ, पाँच हजार तीन सौ पचपन वर्ग किलोमीटर, और दोनों को जोड़ दोगे कितना हो जाएगा, लगभग हो जाएगा ये उनसठ हजार आठ सौ सोलह वर्ग किलोमीटर में है, जो छत्तीसगढ़ के चौवालीस प्रतिशत क्षेत्रफल को कवर करता है। अच्छा, ये उनसठ दशमलव आठ सौ सोलह क्या है, तो छत्तीसगढ़ का क्षेत्रफल कितना है, एक लाख पैंतीस हजार एक सौ बयानवे। इसमें से एक चौवालीस प्रतिशत क्या है हमारे यहाँ का जो कुल भौगोलिक क्षेत्र जहाँ पर वन पाए जाते हैं। तो क्षेत्रफल सोचो ना कितना बहुत अच्छी बात है कि हम आज के डेट में वन की दृष्टि से तीसरा स्थान रखते हैं, जो तैंतीस प्रतिशत से कहीं ज्यादा है। तो कुल मिला के हम एक, एक समृद्धशाली राज्य में से एक है, ठीक है, वन के दृष्टिकोण से। अगर इसको मैं और थोड़ा डील करता हूँ, अट्ठारह जिलों के हिसाब से अगर मैं देखूँ तो सर्वाधिक क्षेत्रफल है सरगुजा, फिर बीजापुर, न्यूनतम है जांजगीर चांपा में, और प्रतिशत में ले लो तो नारायणपुर। अच्छा, ये अट्ठारह जिलों के हिसाब से इसलिए पूछा जाता है क्योंकि ये जो सर्वेक्षण प्रस्तुत हुआ था ना, ये जो अभी डेटा बता रहा हूँ अट्ठारह जिलों के हिसाब से उसमें पब्लिश किया गया था। ठीक है, वर्गीकरण कर दो अगर मैं वन को, तो एक होता है आरक्षित, संरक्षित, अवर्गीकृत। आरक्षित जहाँ पूर्ण प्रतिबंध रहते हैं, संरक्षित में थोड़ा खुला रहता है, मतलब प्रतिबंध तो रहता है लेकिन थोड़ा कम, उसको थोड़ा ढील कर देते हैं। अवर्गीकृत मतलब जो कोई भी जा सकते हैं। तो आरक्षित में तिरालीस प्रतिशत, संरक्षित में चालीस प्रतिशत और बाकी सोलह दशमलव पाँच या छः परसेंट का है अवर्गीकृत में। ठीक है, ये क्वेश्चन जहन में रखिएगा, पीएससी का क्वेश्चन है 2019-20 का, 19 नहीं 18 का है। छत्तीसगढ़ राज्य वन निगम का गठन होता है ग्यारह मई 2001 में। इसका मुख्यालय कहाँ है? रायपुर, ठीक है। अब देखते हैं खनिज के बारे में, बस पाँच एक पाँच एक मिनट लगेगा फिर ये हो जाएगा, पाँच से सात मिनट लग सकता है। खनिज में अगर मैं बात करूं तो छब्बीस हज़ार पाँच सौ, इसको याद नहीं रखोगे चल जाएगा। भागीदारी है कितना? दस दशमलव तीन पाँच परसेंट, तीन आठ परसेंट। राजस्व में दो हज़ार उन्नीस बीस में छः हज़ार एक सौ पंचानवे था ना, जो इस साल कम हुआ है क्योंकि कोरोना लॉकडाउन के कारण ये कम हो गया। कितना? पाँच हज़ार पाँच सौ सत्रह करोड़ रुपया राजस्व से हमको प्राप्ति होती है, जो हमारे कुल राजस्व का सत्ताईस प्रतिशत है, ठीक है। अच्छा, आर्थिक सर्वेक्षण में दिया गया है कि मुख्य खनिज पंचानवे प्रतिशत और गौण खनिज पाँच प्रतिशत, लेकिन कुछ आंकड़ों में यहाँ पर छियानवे और चार दिखता है, तो इसको आप ध्यान में रखना। छत्तीसगढ़ खनिज जिला संस्थान न्यास संस्थान का गठन होता है 22 दिसंबर 2015 को। वर्तमान में सभी जिले पर स्थापित हो गया, चूंकि पांच जिले नए बने हैं ना, ऐसा तो अट्ठाईस जिले में है ही, लेकिन पांच जिलों के साथ इसमें भी स्थापित हो जाएगा। तभी कितने जिले में? अट्ठाईस जिले में। CMDC Chhattisgarh mineral development corporation, खनिज छत्तीसगढ़ खनिज विकास निगम की स्थापना होती है सात जून 2001 को। छत्तीसगढ़ खनिज उत्पादन के दृष्टिकोण से तीसरा स्थान रखता है, इसमें कोयला में प्रथम है, कोयला सर्वाधिक उत्पाद होता उत्पादन होता है, और ये कहाँ होता है? कोरबा में, ठीक है। उत्पादन और योगदान के बारे में बात करता हूँ। कोयला का सर्वाधिक उत्पादन दिख रहा है डाटा एक लाख संतावन हजार, लोहा अयस्क के लगभग सैंतीस हज़ार सात सौ, चूना पत्थर पैंतीस हज़ार सात सौ सात और बॉक्साइट सात सौ। मतलब अगर बढ़ते क्रम में बोलेगा ना तो लोहा का उत्पादन पहला, फिर लोहा अयस्क, फिर चूना पत्थर, फिर बॉक्साइट। और भारत में ये कितना लोहा कोयला का उत्पादन जो होता है भारत में इक्कीस प्रतिशत है ना, पूरे कुल कोयला उत्पादन का इक्कीस प्रतिशत भारत छत्तीसगढ़ में होता है। लोहा सत्रह प्रतिशत में, चूना पत्थर ग्यारह प्रतिशत में, ये लगभग है ना ग्यारह दशमलव सात एक है। बॉक्साइट में ये लगभग चार प्रतिशत, साढ़े तीन प्रतिशत। तो इस प्रकार से ये आगे बढ़ते हैं। अच्छा, औद्योगिक पुरस्कार योजना, तो औद्योगिक में अच्छा योगदान के लिए देखो एक्चुअल में आर्थिक सर्वेक्षण में तीन लिया गया है, तीन दिया गया है, लेकिन पिछले बार एक क्वेश्चन आया था जिसमें चार लिया था, कितने श्रेणी में पुरस्कार दिया जाता है तो चार, तो उसको एक बार चेक कर लेना, क्रॉस चेक कर लेना कि क्या सही है, ठीक है। Apparel training and design centre कहाँ कहाँ है? देखो मान लो अगर ये मान लो ये छत्तीसगढ़ है, ये वाला बेल्ट अगर मैं पकड़ लूँ तो ये रायपुर हो गया मान लो, ठीक है। रायपुर के जस्ट बगल में क्या होगा? भिलाई, दुर्ग भिलाई, और यहाँ पर राजनांदगांव। तो ये तीन जगह स्थापित है, कहाँ कहाँ? रायपुर, रायपुर, भिलाई, राजनांदगांव, ठीक है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कौन जारी करता है? वाणिज्य वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, ठीक है। छत्तीसगढ़ के स्थान कितना है? छठवां ईज ऑफ डूइंग में। पहला स्थान कितना है, किसका है? आंध्र प्रदेश, दूसरा उत्तर प्रदेश, ठीक है। निर्यात तत्परता सूचकांक पूछ लेता है कौन जारी करता है, तो नीति आयोग, जिसमें प्रथम नंबर पर गुजरात है और छत्तीसगढ़ का स्थान आठवां है। सीपेट, सीपेट क्या होता है? Chhattisgarh industrial plastic and engineering training centre. तो ये कहाँ पर है? भनपुरी रायपुर में पहला है, और दूसरा कौन सा है? शाहीमुंडी, जो प्रस्तावित है, जो कोरबा में है। विद्युत उत्पादन में बात करूँ तो भागीदारी कितना प्रतिशत का है? नौ दशमलव सात सात, ठीक है, किसमें? जीएसडीपी में है ना।
अगर मूल्य के बारे में बात करूँ तो पच्चीस लाख चार हज़ार नब्बे। वर्तमान में हमारे छत्तीसगढ़ में कितने विद्युत उपभोक्ता हैं? ये उनसठ लाख, उनसठ लाख को याद रखिए, ठीक है। राज्य विद्युत मंडल का गठन होता है पंद्रह नवंबर दो हज़ार को। तब हमारा जो छत्तीसगढ़ का क्षमता रहता है एक सौ, एक सौ साठ मेगावाट, क्योंकि तब छत्तीसगढ़ तत्कालिक मतलब बना रहता है, अपने सशय अवस्था में रहता है। वर्तमान में एक सौ उनतीस प्रतिशत वृद्धि के साथ ये हो गया है दो हज़ार नौ सौ चौरासी मेगावाट। अभी कुछ संयंत्र बंद हुए हैं, जैसे कोरबा पूर्व के दो तीन सब बंद हो गए हैं, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ याद रखना, जो छत्तीसगढ़ में जो वो है ना कि कोरबा पश्चिम, कोरबा पश्चिम में विद्युत का जो अभी क्षमता स्थापित किया जा रहा है तेरह सौ बीस मेगावाट, तो ये फिर से बढ़ जाएगा। लेकिन अभी इतना ही याद रखना, आर्थिक सर्वेक्षण कितना दो हज़ार नौ सौ चौरासी मेगावाट उत्पादन है, ठीक है। तापी में सर्वाधिक होता है लगभग चौरानवे प्रतिशत, कितना है दो हज़ार आठ सौ चालीस, फिर जली में है एक सौ अड़तीस, फिर अन्य मतलब जो भोरमदेव सहकारी शक्कर खाना में तीन मेगावाट चार मेगावाट जैसे, तो सब मिला के कितना है दो हज़ार नौ सौ चौरासी मेगावाट, ठीक है। छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री सुगम सड़क योजना प्रारंभ हुआ बीस जून 2020 को। छत्तीसगढ़ में कुल लंबाई कितना है सड़क की तैंतीस हज़ार तीन सौ नब्बे किलोमीटर, जिसमें एन एच राष्ट्रीय राजमार्ग तीन हज़ार पाँच सौ छब्बीस किलोमीटर, राजमार्ग चार हज़ार एक सौ सैंतीस किलोमीटर, जिला मार्ग ग्यारह हज़ार पाँच सौ इक्यासी मीटर और ग्रामीण क्षेत्र में लगभग चौदह हज़ार एक सौ छियासी किलोमीटर। सबको जोड़ोगे तो आपको मिल जाएगा तैंतीस हज़ार तीन सौ नब्बे किलोमीटर, ठीक है। C S I D C Chhattisgarh state industrial development corporation, ये इसकी गठन होती है सात अप्रैल 2001 को, कहाँ पर? रायपुर में, ठीक है। वह अब अच्छा, अब एक दो स्लाइड बचा है, बस थोड़ा धैर्य रखिए, कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको आर्थिक सर्वेक्षण नहीं देखना पड़ेगा, बस इसको एक से दो बार देख लेना एग्जाम में जाने से पहले। अच्छा, अगर मैं बात करूँ छत्तीसगढ़ में नगरी नगरीय निकाय के बारे में, ठीक है, तो छत्तीसगढ़ में कुल अगर शहरी क्षेत्र है, कुल शहरी शहरी क्षेत्र में जो जनसंख्या जनसंख्या है, कुल जनसंख्या का तेईस दशमलव चौबीस प्रतिशत है, जो कितना है लाख में देखते हैं तो उनसठ लाख सैंतीस हजार, ठीक। नगरीय क्षेत्र चौदह नगर निगम, तेरह नगर परिषद, सॉरी चौंतीस नगर निगम, सॉरी यार थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ, इसको देखना। नगर निगम कितने हैं चौदह, नगर परिषद कितने हैं तिरालीस, नगर पंचायत कितने हैं एक सौ बारह, मतलब कुल मिला के एक सौ उनहत्तर नगरीय निकाय हैं, ठीक है, जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद नंबर दो सौ तिरालीस पी या थ में दिया हुआ है। कुल कितने विषय? अट्ठारह विषय, इसको ध्यान रखना। ओके, अब मनरेगा के बारे में बात करूं तो मनरेगा के बारे में अगर मैं बात करता हूं तो दो फरवरी 2006 को स्थापित हुआ है अनंतपुर आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तब छत्तीसगढ़ के ग्यारह जिलों को लिया गया। एक अप्रैल 2007 में छत्तीसगढ़ के चार जिलों को और जोड़ दें जोड़ दिया गया और एक अप्रैल 2008 को पूरा छत्तीसगढ़ में जितने भी जिले थे 27 या फिर जो भी जिले थे उसको पूरा ले लिया गया। दो अक्टूबर 2009 में मनरेगा, पहले नरेगा के नाम से था, फिर मनरेगा बना, ठीक है।
अच्छा, 150 दिवस के लिए यहाँ पर रोजगार देता है। वैसे तो 100 दिवस का रोजगार का रोजगार का प्रावधान था, लेकिन छत्तीसगढ़ सरकार ने 2012 तेरह तेरह चौदह में इसको 50 दिवस और बढ़ा दिया गया। इस प्रकार कितना दिवस के लिए मिलता है? 150 दिवस के लिए, ठीक है। केंद्र में इसके लिए बजट हुआ था तिहत्तर हजार करोड़ और राज्य में हुआ था 1701 करोड़, ठीक है, 2021-22 में। अभी लास्ट स्लाइड है, इसमें बने रहें, उसके बाद ये पूरा हो जाएगा। फिर अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, पंचायती राज के बारे में बात करते हैं। तिहत्तरवां संविधान संशोधन में इसको इम्प्लीमेंट किया गया। भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में, जो चालीसवां अनुच्छेद में ना पंचायती राज के बारे में बताया गया है, ठीक है। कुल कितने विषय थे? यह है ग्यारहवीं अनुसूची में, ये ग्यारहवीं अनुसूची में तो उनतीस विषय थे। छत्तीसगढ़ जो जनगणना 2011 के हिसाब से जिला पंचायत कितना है? 26, ठीक, वर्तमान में तो 33 हो गया है। जनपद पंचायत कितना है? एक सौ छियालीस और ग्राम पंचायत दस हजार नौ सौ इकहत्तर। ये कौन सा है? ये है जनगणना 2011 के हिसाब से। ग्राम पंचायत दस हजार नौ सौ इकहत्तर है, लेकिन कुल ग्राम कितने हैं? बीस हजार एक सौ छब्बीस, ठीक है। अब इसमें और मैं अपडेट बताता हूँ। छत्तीसगढ़ की जनसंख्या दो, दो करोड़ पचपन लाख, तो दो करोड़ पचपन लाख में एक करोड़ चौरानवे छियानवे लाख तो ग्रामीण जनसंख्या की है, जो प्रतिशत में बात करूं कुल जनसंख्या की छिहत्तर दशमलव छिहत्तर प्रतिशत है। पंचायती विभाग, अब पंचायती विभाग द्वारा एक आंकड़ा प्रस्तुत किया गया 2020-21 में, इसके हिसाब से क्या था, ग्यारह हजार छह सौ चौसठ ग्राम पंचायत है और ग्रामों की संख्या कितनी, बीस हजार दो सौ पचपन ग्राम पंचायत। अच्छा, ये इसलिए होता है, देखो ग्राम पंचायत एक से अधिक ग्राम मिलकर ग्राम पंचायत बना सकते हैं, इसी कारण ग्राम पंचायत ज्यादा और सॉरी ग्राम ज्यादा और ग्राम पंचायत कम, तो एक से अधिक ग्राम मिलकर ग्राम पंचायत बनाएंगे। तो ग्राम कितने थे, बीस हजार दो सौ पचपन और ग्यारह हजार छह सौ चौसठ ग्राम पंचायतों की जो संख्या है पंचायत विभाग द्वारा। लेकिन अच्छा अच्छा इसमें और देखते हैं। अब अनुसूचित क्षेत्र अट्ठाईस, सत्ताईस, अट्ठाईस जिले में लगभग चौदह जिला अनुसूचित क्षेत्र है, जिसमें बस्तर संभाग, मान लो छत्तीसगढ़ का मैप है, ये बस्तर संभाग का सात जिला, सरगुजा संभाग का सात जिला, यहाँ पर कोरबा एक, यहाँ पर गौरेला पेंड्रा मरवाही एक, तो कुल मिला के कितने जिले हो गए? ये है पूर्ण अनुसूचित क्षेत्र, ठीक, और पांच अनुसूचित आंशिक अनुसूचित क्षेत्र है। तो देखो कुछ नहीं करना है, ये मान लो छत्तीसगढ़ का मैप है, यहाँ पर धमतरी ले लो, फिर रायपुर ले लो, फिर भिलाई वाला क्षेत्र ले लो, फिर ले लो आप राजनांदगांव, यहाँ पर बिलासपुर ले लो, यहाँ पर क्या ले लो रायगढ़। तो कुल मिला के यहाँ पर पांच नहीं होना चाहिए, छह आंशिक क्षेत्र होना चाहिए। तो इस प्रकार और सब, और एक सौ जो पचास, एक सौ छियालीस जनपद है ना, उसमें पचासी विकासखंड, मेरे ख्याल से पचासी जनपद पंचायत क्या है, अनुसूचित क्षेत्र, ठीक है। एक और रिपोर्ट प्रस्तुत होता है जब छत्तीसगढ़ शासन में रिसाली नगर निगम का गठन होता है, चुनाव होने के पश्चात एक रिपोर्ट आता है जिसमें बताया गया है कि छत्तीसगढ़ में जो ग्राम पंचायत है वो है ग्यारह हजार छह सौ इकसठ ग्राम पंचायत और ग्राम कितने हैं बीस हजार दो सौ चौंतीस। यही क्वेश्चन आया था, आंसर ये भी लिया था दो हजार बीस इक्कीस की पीएससी में।
ठीक है, अब एक क्लास देखते हैं नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, उसके बाद ये कंप्लीट हो जाएगा। देखो Chhattisgarh का जो लिंगानुपात है इस रिपोर्ट के अनुसार कितना है, एक हजार पंद्रह, प्रजनन दर एक दशमलव आठ, पहले कितना था दो दशमलव दो, तो इसको याद रखना एक दशमलव आठ। साक्षरता के बारे में बात करूँ तो महिला पुरुष साक्षरता है बयासी दशमलव सात और महिला साक्षरता है बहत्तर दशमलव पाँच। वजन, अच्छा कुपोषण के बारे में बात करूँ तो इस रिपोर्ट के हिसाब से Chhattisgarh की जो कुपोषण है ना इकतीस दशमलव तीन प्रतिशत और भारत की बत्तीस दशमलव दो, इसको देख लेना। लेकिन वजन त्योहार जो Chhattisgarh राज्य सरकार का एक पायलट प्रोजेक्ट था उसमें बताया गया था कि Chhattisgarh में जो कुपोषण है वो उन्नीस प्रतिशत है, जो कितना था पहले तीस प्रतिशत था। ठीक है, एक सैंपल रजिस्ट्रार रजिस्ट्रेशन रिपोर्ट आता है उसके हिसाब से बता दूं, मातृ मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर, तो मातृ मृत्यु दर एक लाख में बताया जाता है, तो भारत का कितना है एक सौ तेरह प्रति लाख, इतना मृत्यु होती है प्रसव के दौरान, और Chhattisgarh में एक सौ उनसठ, जो काफ़ी थोड़ा ज़्यादा है, धीरे धीरे ये भी कम होगा, टारगेट भी सेट किया गया है। शिशु मृत्यु दर दो हज़ार उन्नीस की आंकड़ा हज़ार में इसको काउंट किया जाता है, तीस प्रति हज़ार ये संपूर्ण भारत का है, जबकि Chhattisgarh का चालीस प्रति हज़ार। अब Chhattisgarh का लक्ष्य है कि मातृ मृत्यु दर को दो हज़ार तीस तक सौ से कम रखना है, सौ लाख प्रति सौ प्रति लाख में, और पंद्रह रखना है, पंद्रह के आसपास ले आना है, जो चालीस उसको पंद्रह ले आना है किसका, शिशु मृत्यु दर। तो इस प्रकार से आर्थिक सर्वेक्षण का पूरा भाग कवर होता है। अच्छा लगेगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को ताकि ऐसा वीडियो दे सकूं। मिलते हैं अगले वीडियो में। God bless you all.